आजकल हिंदू सनातन धरम पर प्रशंचिन लगाने वाले बहुत से अज्ञानी मुर्ग पैदा हो गए हैं। विज्ञान सिद्र नहीं कर पाया और स्वयम को आधुनिक युक का आधुनिक और पड़ा लिखा व्यक्ति सिद्ध करने की होड में उन बातों को मंधनक बता कर उन पर हस रहे हैं। सबसे बड़े दुख की बात यह है कि कुछ सनातनी भी इस कारे में बढ़ चड़ कर हिस्सा ले रहे हैं। ऐसी ही एक बात है प्रभु श्री राम के जन और उनके पिता दश्रत को लेकर। रामायन महा काववे के अनुसार श्री राम का जन खीर खाने के कारण हुआ था। इसलिए यह कहकर उपहास करते हैं कि जब प्रभु श्री राम का जन खीर खाने के कारण हुआ था तो उनके पिता दश्रत कैसे हो सकते हैं और किसी भी मनुश्य का जनम केवल खीर खाने से कैसे हो सकता है। जबकी विज्ञान इस बात को प्रमानित कर चुका है कि एक स्त्री और पुरुष के मिलन से ही किसी नए जीवन की उत्पत्ती होती है। तो ऐसे ही लोगों के लिए है हमारा यह वीडियो। क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आखिर प्रभुश्यरी राम का जनम खीर खाने से कैसे हुआ था। और जब राजा दश्रत उनके पिता नहीं थे तो फिर पुराणों में उनके पिता के रूप में उनका नाम क्यों वरनित है। प्रणाम मित्रो ज्यान और विराग्ये चैनल में आपका बहुत स्वागत है। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर ले और वीडियो को लाइक करना ना भूले। तो आए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। रामायन महाकाव्ये में वर्नित है कि राजा दशरत के पुत्र नहीं थे और पुत्र प्राप्ति के लिए उन्होंने अपने गुरू रिशी वसिष्ट के कहने पर अश्वमेग यग्य तथा पुत्र कामेष्ठी यग्य का आयोजन करवाया। और यग्य करवाने के लिए उन्होंने रिशी रिंगी को आमंत्रित किया। राजा दशरत के यहां रिंगी रिशी ने पूरे विदिवत तरीके से पुत्र कामेष्ठी यग्य संपन किया और यग्य संपन होने के पस्चाग यग्य देवता एक खीर का कटोरा लेकर प्रकट हुए। यग्य देवता वह खीर का कटोरा रिशी रिंगी को देते हुए बोले जो भी स्त्री यह खीर खाएगी उसे सर्वगुण संपन पूत्ररत्न की प्राप्ती होगी। रिशी रिंगी ने खीर का वह कटोरा रिशी वशिष्ट को दिया और रिशी वशिष्ट ने राजा दश्रत को दिया राजा दश्रत ने उस कटोरी की खीर का एक भाग अपनी पत्नी कोशल्या को दिया और एक भाग के कई को दिया परन्तु सुमित्रा को बाकी दोनों राणियों से अधिक खीर मिली जिस कारण नो महीने के बाद के कई और कोशल्या को एक एक पुत्र रत्नी की प्राप्ती हुई और सुमित्रा के दो पुत्र हुए केकई के पुत्र का नाम भरत और सुमित्रा के पुत्रों का नाम लक्ष्मण और शत्रुगन था और कोशल्या ने प्रभुशिरी रांग को जरन दिया इस प्रकार से राजा दश्रत के यहां चार पुत्र हुए उनके केवल चार पुत्र नहीं थे बल्कि एक पुत्री भी थी जिसका नाम शान्ता था राजा दश्रत के यहां जिस प्रकार चार पुत्रों का जन्म हुआ वह प्रसंग बहुत से लोगों को भ्रमित करता है कि जब राजा दश्रत ने अपनी पत्नियों से मिलन किया नहीं और उन्हें पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई तो फिर वे किस प्रकार से अपने पुत्रों के पिता कहलाए किस प्रकार से वे प्रभुशिरी राम के पिता कहलाए जबकि उनकी माता तो कोशल्या थी क्योंकि जब एक स्त्री और पुरुष का मिलन होता है तब ही संतान प्राप्ति होती है और उस संतान को पिता का नाम दिया जाता है तो फिर प्रभुशिरी राम को उनके पिता का नाम क्यों मिला? तो इस प्रशन का उत्तर बहुत ही पोरानिक है चोंकि प्राचीन समय में ही एक स्त्री त्याग का प्रयाय कर रही है एक स्त्री संतान को जन्म देने और अपने पती का वन्ष आगे बढ़ाने के लिए अपना सब कुछ त्याग करती है यहां तक कि अपने प्राणों का त्याग करने के लिए भी तत्पर रहती है संतान को जनम देने के उपरांद भी वह उसे अपना नाम भी नहीं देती अपना नाम भी त्याग कर देती है जब भी कोई स्त्री संतान को जनम देती है तो उसके नाम के साथ उसका नाम कभी नहीं जुड़ता उसके पिता का नाम ही जुड़ता है आप में से सबी लोगों के नाम के पीछे आपके पिता का नाम जुड़ा होगा माता का नाम नहीं आपको आपके पिता के नाम से हर कोई जानता होगा माता के नाम से नहीं यह प्रथा पोरानिक काल से चली आ रही है यही कारण है कि प्रभु शिरी राम के पिताना होते हुए भी राजा दश्रत को उनके पिता के रूप में जाना जाता है यदि आपको हमारी एहकता अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके हमें प्रोसाहित जरूर करें आशा करते हैं कि हमारी प्रस्तूती आपको काफी पसंद आई होगी आपसे अनुरोध है कि आप इस वीडियो को जादा से जादा लोगों तक पहुचाने के लिए लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद झाल